तो कैसे है सिक्सर के चाहने वाले, विकेट के मत वाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं InternationalLeagueT20 match number 20। अगर हम इस मैच की बात करें, Dubai Capitals versus Desert Vipers के बीच में खेला जाएगा। अगर हम यहाँ पे Dubai Capitals की बात करें, जो अपना पहला मैच था ना उसे जीत गए, लेकिन उसके बाद हार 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 फिर जीते। मतलब जो इन्होंने छः मैच खेले हैं ना उसमें से दो ही मैच जीते हैं, तीन मैच हार गए भाई साहब, और एक मैच नो रिजल्ट है। मतलब जिनकी शुरुआत अच्छी हुई और उनकी दुर्दशा आते आते खराब हो गई, तो इसका क्या चक्कर है भाई साहब। और अगर हम यहाँ पे Desert Vipers की बात करें तो पाँच मैच खेला, पाँच में से चार जीता, बस एक मैच हारा। ये तो कह रहे हम तो भैया आए हैं, जबरदस्त परफॉर्मेंस कर रहे हैं और ऐसे खेलते रहेंगे तो I think champion भी बन जाएंगे ना। हाँ बिल्कुल बन सकते हैं, तो ऐसे ही खेलते रहेंगे, सभी मैदान फतेह करेंगे। लेकिन Dubai Capitals तो चाहेगा ना जी यार, मतलब बहुत हो गया, ऐसे अगर डिजास्टर परफॉर्मेंस करते रहेंगे तो Desert Vipers का सफाया कैसे करेंगे। Desert Vipers बोला वाइपर्स तो हमें, सफाया हम करेंगे। तो भाई लोग कौन सी टीम ये जो मैच होगा उससे अपने नाम पे करेगी, Desert Vipers या फिर Dubai Capitals? अगर आप ये जानना चाहते हैं ना तो ये वीडियो आपके लिए। करना क्या, बस पूरी वीडियो बिना स्किप करे हुए आपको देखनी है। तो चलो फिर मैं ऐसा करता हूँ, जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर देता हूँ। तो आप भी ऐसा करो ना, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको पता है ना मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप ही सपोर्ट ना करेंगे, कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए ना जी, कोई भी ना आएगा। तो करना क्या आपको, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फ़ायदे में रहना रहना है फ़ायदे में, तो मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो तो बहुत ही फ़ायदे में, बहुत ही मज़े में है। तो आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फ़ायदा उठाओ। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पर ना बहुत ही नकली Telegram चैनल बना ली गई, इसलिए इधर उधर और कहीं से मेरा Telegram ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग जो मैच है ना, सैटरडे 28 जनवरी इंडिया टाइम अनुसार 7:30 PM से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हो। यह मुकाबला खेला जाएगा Dubai international cricket stadium Dubai में। यहाँ के मैदान पे अभी तक टी ट्वेंटी डोमेस्टिक ना जी, टी ट्वेंटी डोमेस्टिक ने InternationalLeagueT20 के सात मैच खेले गए, जिसमें से पांच मैच में क्या हुआ टारगेट चेज, बस दो मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, यानी यहाँ के मैदान पे ज्यादा मैचों में क्या होता है टारगेट चेज होता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 157, एक सौ सत्तावन रन टारगेट चेज की बात करें तो 153, एक सौ तिरपन के नीचे स्कोर बनेगा, तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 169, एक सौ उनहत्तर प्लस स्कोर बनेगा, तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 153 से 157 के बीच में स्कोर होगा, तो समझ जाना अभी तो जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ के मैदान पर जो मैच होते हैं ना, थोड़ा सा आपको मीडियम स्कोरिंग देखने को मिलता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना वो हार्ड है। शुरू में जो तेज गेंदबाज होते हैं ना, जो उनकी बॉल होती है वो स्विंग करती है सीम के साथ, लेकिन चार पाँच या छः ओवर होने के बाद जो बॉल होता है ना बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आता है। और अगर हम यहाँ की बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 58 मीटर से 70 मीटर की, इससे जो स्पिनर्स गेंदबाज है ना उनको विकेट तो मिलते हैं, लेकिन छोटी बाउंड्री होने के साथ इनको रन भी पड़ जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे जो मैच होता है ना ज़्यादातर आपको मीडियम स्कोरिंग मैच देखने को मिलते हैं। अगर हम आज के मैच में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो आपको ना 40 से 45 के बीच में स्कोर देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 150 से 165 के बीच में देखने को मिल सकता है। और अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो Dubai Capitals ने तीन मैच खेला, तीन में से बस एक मैच जीता, दो मैच हार गए। यानी जो Dubai Capitals है ना, दुबई के मैदान पे जो इनकी परफॉर्मेंस है वो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। Desert Vipers की बात करें तो इन्होंने तीन मैच खेला, तीन में से दो जीता, एक हारा। यानी जो Desert Vipers की टीम है उनकी जो परफॉर्मेंस है दुबई के मैदान पे, भाई साहब ये तो बढ़िया है। और अगर हम इन दोनों टीमों की बात करें तो ये दोनों टीमें आमने सामने होगी यहाँ के मैदान पर पहली बार, तो कौन सी टीम यहाँ के मैदान पर बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी और जो मैच होगा उसे जीतेगी, अपने झोले में डाल के लेके चली जाएगी। चलो जानते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे Dubai Capitals की। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो रॉबिन उथप्पा अगर फिट हो गए होंगे तो वो आ जाएंगे, बाकी जो रोड की भी वापसी हो सकती है आज के इस मैच में। तो ये दो तीन चेंज हो सकते हैं किसके, Dubai Capitals के खेमे में। अगर हम यहाँ पे इनकी जो परफॉर्मेंस है बल्लेबाजी की उसकी बात करें तो जो रूट और रॉबिन उथप्पा काफ़ी बढ़िया शुरुआत कर रहे हैं। कप्तान रोवमैन पॉवेल भी बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं। अभी तो सिकंदर रजा भी आ गए, सिकंदर रजा आ गए तो इनकी बल्लेबाजी और गेंदबाजी को काफ़ी ज़्यादा मजबूती देंगे। दसुन सनाका है इनके पास। तो अगर हम यहाँ पे जो Dubai Capitals है इसकी बल्लेबाजी लाइनअप की बात करें तो भाई साहब बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। बाकी अगर हम यहाँ पे इनकी गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में ना इतना ज़्यादा पैनापन नजर नहीं आ रहा, क्योंकि जो मुजीब खेल रहे थे तो अभी तक उतने ज़्यादा मतलब रंग में दिखे नहीं। कौन, मुजीबुर रहमान पिछले मैच में जैक बॉल को मौका मिला लेकिन मैच ही कंप्लीट ना हो पाया। फ्रेड क्लासन की बात कर लें, आकिफ रजा की बात कर लें, ये विकेट तो निकालते हैं लेकिन इसके साथ थोड़ा सा महंगे साबित होते हैं। तो जो इनकी बल्लेबाजी है Dubai Capitals की ज़बरदस्त है, लेकिन गेंदबाजी की बात करें तो थोड़ा सा गेंदबाजी जो है ना वो वीक नजर आ रही है किसकी, Dubai Capitals की। Desert Vipers की बात करें तो भाई लोग इनके खेमे में कोई भी चेंज ना होगा, बिल्कुल सेम Playing 11 के साथ उतरेंगे, क्योंकि जो एलेक्स हेल्स और रोहन मुस्तफ़ा काफी बढ़िया शुरुआत कर रहे हैं। और एलेक्स हेल्स तो भाई साहब सभी मैचों में लंबी पारी खेल रहे हैं वन मैन आर्मी की तरह। उसके बाद कॉलिन मुनरो आते हैं, वो भी बढ़िया बल्लेबाजी करते हैं। सैम बिलिंग्स को उतने मौके मिले नहीं लेकिन बल्लेबाज कमाल का। सरफेन रदरफोर्ड को फिनिश करने का मौका मिलता, अच्छे से फिनिश करते हैं। बाकी के जो ऑलराउंडर्स है तो उनको तो मौका नहीं मिला। बाकी हम की गेंदबाजी की बात करें तो वानिंदु हसरंगा जबरदस्त गेंदबाजी कर रहे हैं। टॉम करन की बात करें तो टी ट्वेंटी का स्पेशलिस्ट गेंदबाज है, बढ़िया गेंदबाजी कर भी रहा है। वहीं अगर हम बात करें शेल्डन कोटरेल की तो न्यू बॉल से स्विंग करवाते हैं, विकेट निकालते हैं। और पिछले मैच में मथीसा पथिराना ने खेला था तो हालांकि उनको खेलने का मौका नहीं मिला। I think इस मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस कर सकते हैं भी। तो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे Desert Vipers की बात करें तो बल्लेबाजी एंड गेंदबाजी दोनों काफ़ी ज़्यादा कमाल की नजर आ रही, तभी है ना बैक टू बैक मैच जीत रहे हैं। तो अगर हम यहाँ पे कंपेरिजन करें कहीं ना कहीं जो Desert Vipers की टीम है ना वो परफॉर्मेंस ज़्यादा बेहतर कर रही है अकॉर्डिंग Dubai Capitals. तो भाई लोग आज के मैच में क्या होगा, चलो अब हम ना ये जानने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है ना आपका भाई कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना है, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई है। सोचो अगर आप ही सपोर्ट ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए ना जी, कोई भी ना आएगा। वो करना क्या, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। तो भाई लोग सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार हम इस मैच की बात करें, जो मैच है ना वो 40 एंड 60 का, 40 Dubai Capitals and 60 Desert Vipers. लेकिन मैं अपनी बात को तो मुझे ऐसा लगता है ये जो मैच है ना Desert Vipers अपने नाम पे कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, मेरे हिसाब से ये जो मैच है Desert Vipers अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूँगा, क्या बोलूँगा, मेरा Telegram ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना है? क्योंकि इस मैच की जो फाइनल prediction होगी ना वो आपको मेरे Telegram पर मिलेगी। और जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो तो बहुत ही फायदे में, तो आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पर ना बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लेगा, इसलिए इधर उधर और कैसे ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.